हेलो गाइज, आपके अपने चैनल Share Market Stalker में आपका स्वागत है। सो गाइज, आप Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, इसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा। वहां पर क्लिक करके चैनल को ज्वाइन करके जो भी आपकी क्वेरी है वो डायरेक्टली मुझसे पूछ सकते हैं। सो गाइज, इस वीडियो में बात करेंगे Infibeam Avenues लिमिटेड। आज की कंडीशन की बात करें तो गाइज ऑफकोर्स जो कि सेंसेक्स काफी डाउनफॉल उसमें देखने को मिला, 1200 पॉइंट जो कि इवन उसमें करेक्शन हो चुका है। आज एक ही दिन में 1200 पॉइंट डाउन जा चुका है। एंड अगर बात करें Infibeam एवेन्यू की तो गाइज ऑफकोर्स एक यहाँ पर जो कि अपॉर्चुनिटी है या फिर क्या है, पूरा डिस्कशन इस वीडियो के थ्रू करेंगे। सो गाइस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें, अदरवाइज एक लेटेस्ट अपडेटेड न्यूज मिस कर जाएंगे। तो आज के हाई की बात करें तो बयालीस रुपये पिचहत्तर पैसे इसका आज का ये लो की बात करें तो इकतालीस रुपये पचास पैसे इसका बावन वीक इसका आज का लो है। अगर बावन वीक हाई की बात करें तो अट्ठावन रुपये चालीस पैसे इसका बावन वीक हाई है। लो की बात करें छत्तीस रुपये सत्तर पैसे इसका बावन वीक लो है। अगर इसके मैक्सिमम की बात करें तो मैक्सिमम जो कि करीब करीब सवा सौ रुपये के आसपास का शेयर हुआ करता था और अभी एट प्रेजेंट आपको इकतालीस बयालीस रुपए के आसपास इसका फ्लक्चुएशन मार्केट में मिल रहा है। एंड अगर बात करें इसके एनालिसिस की तो काफी सारी चीजें बेटर नजर आ रही है। आज के वॉल्यूम ट्रेड की बात करें सवा सवा सोलह लाख क्वांटिटी के आसपास वॉल्यूम जो कि एनएसई पे ट्रेड हुआ है। बीएसई की बात करें तो बीएसई पर सवा तीन लाख क्वांटिटी के आसपास वॉल्यूम ट्रेड हुआ है। अगर बात करें इसके शॉर्ट एनालिसिस की तो छह स्ट्रेंथ है, सात वीकनेस है, एक अपॉर्चुनिटी है, एक थ्रेट नजर आ रहा है। एंड अगर बात करें इसके अलावा जो कि आज की तो लगातार इसमें डंपिंग की जा रही है। डंपिंग होते होते जो कि यहाँ पर इकतालीस रुपए के आसपास आ चुका है। It means कि करीब करीब अपने बावन वीक लो के आसपास आ चुका है। तो गाइज अगर बात करें इसके अलावा जो कि इसके सेंटिमेंट की तो 100% इसमें बाय का सेंटिमेंट नजर आ रहा है। एंड अपार्ट फ्रॉम that अगर बात करें इसके फाइनेंशियल की तो फाइनेंशियल कंडीशन ऑफ कोर्स जो कि काफी सुधरती हुई नजर आई है। रेवेन्यू की बात करें तो एक बड़ा जंप देखने को मिला है। सितंबर क्वार्टर में 310 करोड़ का रेवेन्यू शो किया है। And of course quarter on quarter हो या फिर ईयर ऑन ईयर हो, एक बड़ा जंप देखने को मिला है। नेट प्रॉफिट की बात करें तो यहाँ पर होल्डिंग को इंक्रीज किया गया है सितंबर क्वार्टर में। एंड अगर बात करें यहाँ पर जो कि ईयर ऑन ईयर हो या फिर क्वार्टर ऑन क्वार्टर हो, अच्छा खासा जंप देखने को मिला है। अर्निंग पर शेयर की बात करें तो यहाँ पर जो कि ऑफ कोर्स काफ़ी डाउनफॉल देखने को भी मिला है, अपसाइड भी देखने को मिला है। जो अगर क्वार्टर ऑन क्वार्टर कंपैरिजन करें, अगर ईयर ऑन ईयर कंपैरिजन करें तो डाउनफॉल भी देखने को मिला है। एंड अपार्ट फ्रॉम that अगर बात करें शेयर होल्डिंग की तो यहाँ पर जो प्रमोटर होल्डिंग है इकतीस पॉइंट जीरो सेवन परसेंट के साथ होल्डिंग अभी बनी हुई है। एंड अगर बात करें होल्डिंग तो यहाँ पर गाइस यह होल्डिंग को डिक्रीज किया गया है तो बत्तीस पॉइंट तैंतीस परसेंट से बत्तीस पॉइंट उनतीस परसेंट, इकतीस पॉइंट नब्बे परसेंट, इकतीस पॉइंट जीरो नाइन परसेंट, इकतीस पॉइंट जीरो सेवन परसेंट। तो यहाँ पर धीरे धीरे होल्डिंग जो प्रमोटर की होल्डिंग है वो डिक्रीज हो रही है, बट साथ में जो प्लेज है वो बिल्कुल जीरो कर दिया गया है। एंड एफआईआई की बात करें तो एफआईआई की होल्डिंग जो कि यहाँ पर इवन अगर कंपैरिजन करें क्वार्टर ऑन क्वार्टर तो होल्डिंग को इंक्रीज किया गया है पॉइंट जीरो एट परसेंट के साथ। डीआईआई की बात करें तो होल्डिंग यहाँ पर जो कि बिल्कुल स्टेबल है दो क्वार्टर से। पब्लिक होल्डिंग की बात करें तो पब्लिक होल्डिंग में यहाँ पर डाउनफॉल देखने को मिला है। ऑफ कोर्स यही तो ज़रूरत है, ऐसी चीज़ की तो ज़रूरत है। अभी अगर बात करें Infibeam Avenue में, अदर्स की बात करें तो अदर्स की होल्डिंग यहाँ पर जो कि दो तीन क्वार्टर से बिल्कुल स्टेबल है। एंड अपार्ट फ्रॉम that अगर बात करें यहाँ पर म्यूचुअल फंड की तो holding point zero zero three percent के साथ बिल्कुल दो क्वार्टर से स्टेबल है। फॉरेन इन्वेस्टर्स की बात करें तो होल्डिंग को इंक्रीज किया गया है। तो गाइज अब क्वेश्चन ये आता है कि एग्जैक्टली यहाँ पर चल क्या रहा है। तो गाइज यहाँ पर टोटल होल्डिंग की बात करें तो होल्डिंग यहाँ पर जो प्रमोटर की होल्डिंग है वो ज़्यादा नहीं है, ज़्यादा नहीं है। It means कि यहाँ पर होल्डिंग डिक्रीज की जा रही है। करीब करीब अगर एक साल की का कंपैरिजन करें तो सवा परसेंट के आसपास इसमें डिक्रीज देखने को मिला है। एंड गाइज ऑफ कोर्स ऐसी चीज़ें ऑफ कोर्स नहीं होनी चाहिए किसी भी शेयर में। डाउन ट्रेंड जिसकी वजह से स्टार्ट हो सकता है, जिसकी वजह से प्राइस मेंटेन हो सकता है, क्योंकि किसी भी शेयर को ऊपर बढ़ने के लिए एक बड़े इन्वेस्टर्स की ज़रूरत होती है एंड बड़े इन्वेस्टर्स के लिए डीआईआई की ज़रूरत होती है, एफआईआई की ज़रूरत होती है, प्रोमोटर की ऑफ कोर्स एक अच्छी खासी होल्डिंग होनी ज़रूरी होती है, क्योंकि ऊपर अगर प्राइस बिना किसी बड़े इन्वेस्टर्स के चला जाता है तो गाइज यहाँ पर जो बड़े इन्वेस्टर्स की जो इन्वेस्टमेंट है वो यहाँ पर बिल्कुल कम पड़ने लग जाती है, क्योंकि बड़ा इन्वेस्टर्स उसमें इंटरेस्ट नहीं लेता जब शेयर प्राइस ऊपर चला जाता है, क्योंकि हर किसी को प्रॉफिट चाहिए होता है। तो गाइस सेम चीज़ यहाँ पर Infibeam Avenue में हो रही है एंड यहाँ पर जो प्राइस है वो काफ़ी टाइम से बिल्कुल मेंटेन है। अगर आप छः महीने का रिकॉर्ड देखेंगे तो उसमें भी आपको जो प्राइस फ्लक्चुएशन है वो दस रुपये पर ही यहाँ पर फ्लक्चुएट होते हुए नजर आ रहा है। तो गाइस यहाँ पर लास्ट छः महीने का फ्लक्चुएशन देख लेते हैं। तो छः महीने का अगर लास्ट छः महीने का फ्लक्चुएशन देखें तो यहाँ पर चालीस रुपये से लेके पचास रुपये के आसपास तक ही फ्लक्चुएशन दिखा है। It means कि दस पंद्रह रुपये का ही फ्लक्चुएशन इसमें दिखा है। एंड गाइज ऑफ कोर्स यहाँ पर पचास रुपये तो थोड़े टाइम के लिए ही गया था। अगर आप देखेंगे तो पचास रुपये से ऊपर का प्राइस है वो कुछ टाइम के लिए ही गया था, उसके बाद यहाँ पर डाउनफॉल स्टार्ट हो गया था। तो गाइज यहाँ पर छः महीने से दस रुपये के आसपास ही मेंटेन है। एक बड़े इन्वेस्टर्स की ऑफ कोर्स यहाँ पर ज़रूरत अभी महसूस की जा रही है। तो गाइज जैसे ही कोई बड़ा इन्वेस्टर, जैसे ही पब्लिक होल्डिंग इसमें कम होती है, एक बेहतरीन जंप इसमें देखने को मिल सकता है। बट हाँ, यहाँ पर एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी आपके पास है, यहाँ पर इस प्राइस लेवल में आप इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। एक ऑफ कोर्स अगर आपका टारगेट सौ शेयर का है फॉर एग्जांपल, आप यहाँ पर सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट आप बाय कर सकते हैं इस प्राइस लेवल पे। एंड गाइस ऑफ कोर्स मैं जो रिमेनिंग की बात कर रहा हूँ, क्योंकि अभी भी पीक जो कि ओवर नहीं हुआ है सेंसेक्स का, आज भी 1200 पॉइंट डाउन है मार्केट, बट यहाँ पर और भी इवन यहाँ पर करेक्शन हो सकता है क्योंकि मार्केट है वो काफ़ी ऊपर गई हुई है, तो थोड़ा सा यहाँ पर संभल कर ही बाय करें। मैं बात सिर्फ और सिर्फ Infibeam की ही नहीं कर रहा, बात मैं और शेयर की भी कर रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर करेक्शन और भी हो सकता है। अगर बात करें यहाँ पर कि एग्जैक्टली यहाँ पर क्या हो रहा है, तो गाइस यहाँ पर टोटली टोटली मैक्सिमम कंपनियों का रिजल्ट आ चुका है एंड रिजल्ट की वजह से जो शेयर, जो सेंसेक्स है वो करीब करीब मेंटेन था सिक्सटी थाउजेंड के आसपास काफ़ी दिनों से, और अभी उसमें जो कि तीन चार दिन से जो कि लास्ट वीक भी काफ़ी माइनस में थी, बट यहाँ पर इतना करेक्शन इनफ नहीं है और भी हो सकता है क्योंकि जो मार्केट का जो पीक है वो काफ़ी ऊपर है। इवन जो कि सिक्सटी थाउजेंड को क्रॉस कर चुकी थी मार्केट और अभी भी जो मार्केट है वो अट्ठावन हज़ार के आसपास ही है। तो हो सकता है यहाँ पर और भी करेक्शन हो क्योंकि आज ही एक बड़ा धमाका ऑलरेडी हो चुका है बारह सौ पॉइंट का और बारह सौ पॉइंट ऑलरेडी माइनस में जा चुकी है। जैसे जैसे मार्केट एंड होती जाएगी हो सकता है अभी जो ये बारह सौ पॉइंट है ये और इंक्रीज हो, हो सकता है थोड़ा सा इसमें जो कि वो अप डाउन देखने को मिले, बट ज़्यादा इसमें नीचे की साइड it means कि प्लस इसमें देखने को नहीं मिल सकता आज, क्योंकि ऑलरेडी जो काफ़ी बड़ा प्रेशर ऑलरेडी जो कि मार्केट के ऊपर है। एंड अगर बात करें इसके अलावा हो सकता है कि जो सेंसेक्स है वो काफ़ी इसमें करीब करीब पचास हज़ार से पचपन हज़ार के आसपास भी यहाँ पर टूट जाए, क्योंकि ऑलरेडी जो कि प्रॉफिट बुकिंग भी स्टार्ट हो चुकी है। कैलसा जैसी कंपनी ने भी ये चीज़ें जो कि जो एक क्रेडिट रेटिंग एजेंसी है उसने भी ये क्लियरली किया था कि इंडिया की मार्केट में अभी जो कि प्रॉफिट बुक करने का टाइम आ चुका है। सो गाइज ये चीज़, ये ऐसे ऐसे स्टेटमेंट भी ऑलरेडी आ चुके हैं, तो थोड़ा सा बी केयरफुल कोई भी बाइंग करें आप। So please take care, please like comment share and subscribe. Thank you, take care.